जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग डिस्कस करेंगे सॉल्यूशन चैप्टर का अगला टॉपिक, जिसमें हम लोग जानेंगे Henry's law के बारे में। Henry gave a quantitative relationship between pressure and solubility of a gas in a solvent. बच्चों हेनरी ने सबसे पहले किसी भी गैस की सोलेबिलिटी और उसके प्रेशर के बीच एक क्वांटिटेटिव रिलेशन बनाया। हिंदी में अगर बात करें कि किसी भी गैस की विलेयता और उस गैस के प्रेशर के बीच एक मात्रात्मक संबंध स्थापित किया। तो आइए देखते हैं कैसा रिलेशन दिया किसी भी गैस की सोलेबिलिटी और प्रेशर के बारे में। At constant temperature, solubility of a gas in a liquid is directly proportional to the partial pressure of the gas present above the surface of liquid or solution. Henry ने बताया कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे किसी भी गैस की सोलेबिलिटी डिपेंड करती है उस सॉल्यूशन या लिक्विड की सरफेस पे गैस के पार्शियल प्रेशर के। अगर किसी गैस की डिसॉल्व होने वाली अमाउंट m है और उस गैस का लगने वाला जो प्रेशर है, पार्शियल प्रेशर, वो P है, तो बच्चों आप देख सकते हैं कि m जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है P के, यानी m depend करेगा P पे। P अगर आप बढ़ाएंगे, प्रेशर बढ़ाएंगे, तो डिसॉल्व होने वाली गैस की अमाउंट भी बढ़ जाएगी। यहाँ पे जानते हैं कि प्रोपोर्शनल के साइन को रिमूव करने के लिए हमें यहाँ पे कांस्टेंट लगाना पड़ेगा। हमने के डैश यहाँ पे कांस्टेंट लिया है। हमारा जो फॉर्मूला हुआ ये हो गया m is equal to K dash into P। बच्चों यहाँ पे m जो है वो डिसॉल्व गैस के मास या अमाउंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, P जो है हमारा ये गैस का पार्शियल प्रेशर है, K dash जो है हमारा henry law कांस्टेंट है। क्या ये क्लियर है आपको बच्चों? किसी भी गैस का जो इंडिविजुअल अकेला अपना खुद का जो प्रेशर होता है उसको पार्शियल प्रेशर कहते हैं, हिंदी में आंशिक दाब कहलाता है। Henry's law को डिफाइन करने का एक दूसरा तरीका भी होता है, आइए उसको भी जान लेते हैं। The partial pressure of the gas in vapor phase is proportional to the mole fraction of the gas in the solution. दूसरे शब्दों में अगर हम लोग कहें तो हम लोग ये भी कह सकते हैं कि किसी भी गैस का जो पार्शियल प्रेशर होता है बच्चों P, वो उस गैस के मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप गैस का पार्शियल प्रेशर यानी गैस का प्रेशर बढ़ाते जाएंगे तो उस गैस का मोल फ्रैक्शन बढ़ता जाएगा, it means gas की सोलेबिलिटी बढ़ती चली जाएगी। तो ये आपको क्लियर हुआ। तो ऊपर हमने जाना था m is directly proportional to P at given temperature, constant temperature. हम लोग इसको दूसरे वर्ड्स में ऐसे भी बोल सकते हैं P is directly proportional to chi at given temperature. किसी भी गैस की अमाउंट, मास या फिर मोल फ्रैक्शन जो होता है वो उस गैस के पार्शियल प्रेशर पे डिपेंड करता है। उस गैस का जितना ज्यादा प्रेशर होगा उतनी ही ज्यादा गैस डिसॉल्व होगी।
अब आप जानते हैं बच्चों यहाँ पे प्रोपोर्शनल के साइन को रिमूव करने के लिए हमको यहाँ पे कांस्टेंट लगाना पड़ेगा। कांस्टेंट हमने के एच लिया है, के एच हमारा Henry's law कांस्टेंट कहलाता है और काई आप जानते हैं ये मोल फ्रैक्शन या मोल प्रभास कहलाता है। तो सीधी सी भाषा में अगर कोई आपसे पूछे बच्चों बताओ Henry's law क्या होता है, तो आप कह सकते हैं कि सर henry law जो होता है वो किसी भी गैस की सोलेबिलिटी और उसके प्रेशर में एक रिलेशन बताता है। वो कहता है henry law कि किसी भी गैस की सोलेबिलिटी बढ़ाई जा सकती है अगर आप उसका प्रेशर बढ़ाते हैं कांस्टेंट टेम्परेचर पे। क्या ये आपको क्लियर है बच्चों? यहाँ पे हमने ग्राफ डेवलप किया है। ग्राफ में हमने गैस के पार्शियल प्रेशर और मोल फ्रैक्शन में रिलेशन बनाया है। हमने एक्स एक्सिस पे मोल फ्रैक्शन और वाई एक्सिस पे हमने प्रेशर लिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एक सीधा स्ट्रेट स्लोप मिल रहा है जो के एच को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब यहाँ पे इस ग्राफ से एक समरी निकल के आती है, वो समझिएगा जरा। Higher the value of KH at given pressure to keep product of partial pressure constant, chi must be decreased, hence solubility of gas is decreased. यहाँ पे फोकस कीजिएगा, इस फॉर्मूले में आप देख सकते हैं कि जो प्रेशर का वैल्यू है वो इक्वल है KH into काई के। इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो P का वैल्यू होगा। अगर यहाँ पे KH का वैल्यू बढ़ेगा तो P की जो फिक्स वैल्यू है उसको मेंटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा? बिल्कुल सही बोला आपने, काई की वैल्यू डिक्रीज करेगी और जब काई यानी मोल फ्रैक्शन मोल प्रभास घटेगा तो आप बताइए गैस की सोलेबिलिटी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो भाई इससे क्या समझ में आया? इससे ये समझ में आया कि KH की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उस गैस की सोलेबिलिटी उतनी ही कम होगी। ध्यान रखिएगा, बड़े काम का पॉइंट है। यानी KH जो है वो सोलेबिलिटी का उल्टा है, इनवर्सली है। So KH is inversely proportional to the solubility of gas at given temperature. तो बच्चों देखिए रिलेशन तैयार हो गया है। इसमें आप देख सकते हैं KH जो है वो सोलेबिलिटी का उल्टा है, जो बताया था इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर KH का वैल्यू हाई है किसी गैस का तो समझ जाइए उस गैस की सोलेबिलिटी कम होगी, और जिस गैस की सोलेबिलिटी ज्यादा होगी उसका KH value, Henry constant value कम होगा। क्लियर है आपको? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब डिस्कस करेंगे लिमिटेशंस ऑफ Henry's law. कहां पे henry law लागू नहीं होता है, henry law को लगाने के लिए हमको किस किस चीज का ध्यान रखना चाहिए, आइए जानते हैं। It is applicable only when at low pressure, at low temperature, when gases are less soluble, when gas doesn't react with solvent, gas should not associate or dissociate in solvent. बच्चों Henry's law अगर आपको कहीं पे लगाना है, प्रेशर का इफेक्ट देखना है गैस की सोलेबिलिटी पे, तो वहां पे आपको प्रेशर लो लेना है, आपका जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर कम होना चाहिए, जो आप गैस ले रहे हैं उसकी सोलेबिलिटी कम होनी चाहिए, जो आपने गैस लिया है henry law को अप्लाई करने के लिए उस गैस की वहां पे सॉल्वेंट के साथ रिएक्शन नहीं होनी चाहिए। अब देखिए यहां पे अगर मैं SO3 gas लेता हूं, वाटर में डिसोल्व कर रहा हूं और मुझे यहां पे देखना है henry's law, और दूसरी लेता हूं मैं O2 gas, तो बताइए वाटर में डिसोल्व कर रहा हूं ताकि सॉल्यूशन बन जाए, तो मैं यहाँ पे henry law लगाता हूं। तो henry law कहां पे लगेगा, कहां पे नहीं लगेगा? यहां पे लगेगा, इस केस में नहीं लगेगा क्योंकि बच्चों ये बना देगा H2SO4 और यहां पे ये एज सच रहेगा, यहां पे कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो आपने देखा कि आपकी गैस ऐसी होनी चाहिए जो लेस सोलेबल हो और जो केमिकली नॉन रिएक्टिव हो, ऐसा ना हो कि सोलवेंट के साथ रिएक्शन करके कंपाउंड बनाते, जैसे कि SO3 CO2 gas करती हैं। और देखिए लास्ट पॉइंट ये भी क्लियर कर लीजिए, गैस ऐसी भी नहीं होनी चाहिए कि वो सॉल्वेंट में डिसोल्व होने के बाद डिसोसिएट हो जाए या फिर एसोसिएट हो जाए। ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पे एग्जांपल डिस्कस कर रहा हूं। HCl gas को मैं वाटर में डिसोल्व करता हूं, देख रहे हैं HCl gas जो है वो डिसोसिएट हो गई है आयंस में, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आइए बच्चों अब लेते हैं एप्लीकेशंस ऑफ henry's law और जानते हैं henry's law हमारी डेली लाइफ से कैसे जुड़ा हुआ है। Manufacturing of aerated beverages namely champagne, beer, soft drinks etcetera. बच्चों आपने देखा होगा कि जो हमारे सॉफ्ट ड्रिंक होते हैं, बियर होती हैं, शैंपेन होते हैं, जब उनको सर्व करते हैं, ग्लास में डालते हैं तो उनसे बुलबुले निकलते हैं। बिल्कुल सही पहचाना आपने, वो बुलबुले जो होते हैं वो CO2 gas के होते हैं। जैसे ही आप कोल्ड ड्रिंक की बोतल का ढक्कन रिमूव करते हैं, बुलबुले बहुत तेजी से बाहर निकलते हैं। बच्चों क्या आपको पता है कि कोल्ड ड्रिंक की बोतल के अंदर या फिर इन जो ये एरेटेड बेवरेजेस होते हैं इनको कार्बोनेटेड ड्रिंक्स भी बोलते हैं, क्योंकि इनके अंदर CO2 gas को पास किया जाता है और बोतल के अंदर CO2 gas का जो प्रेशर होता है वो एक एटमॉस्फेयर से ज्यादा होता है। यानी कि ऐसे समझिए कि जहां पे हम लोग रहते हैं वहां पे एटमॉस्फेयर जो वायुमंडल का दाब होता है वो एक एटमॉस्फेयर होता है, इससे भी ज्यादा प्रेशर बोतल के अंदर होता है, इसलिए ढक्कन खोलने पे बुलबुले बाहर निकलते हैं। क्या ये क्लियर है आपको? द डीप सी डाइविंग, बच्चों जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं, जो जिनको गोताखोर बोलते हैं, गोताखोर जो होते हैं समुद्र में जाते हैं। हाँ देखा होगा आपने, वो एक स्पेशल कॉस्ट्यूम पहन के अपने कमर के ऊपर गैस सिलेंडर लगा के नीचे जाते हैं। तो पहले होता क्या था कि ऑक्सीजन और नाइट्रोजन गैस को सिलेंडर में भर के देते थे, जिससे गोताखोर नीचे जाने पर यूज करते थे। लेकिन कुछ दिनों के बाद ये पाया गया कि जो समुद्र की जब नीचे जाते हैं तो वहां पर जो प्रेशर होता है बॉटम में at the depth of sea वो बहुत ज्यादा होता है, और ज्यादा प्रेशर होगा तो गैस की सोलेबिलिटी भी ज्यादा होगी henry's law के अकॉर्डिंग। तो सोलेबिलिटी बढ़ जाती थी, O2 और N2 ज्यादा ब्लड के अंदर डिसोल्व होती थी। उससे हुआ क्या कि ऑक्सीजन तो कंज्यूम हो गई, लेकिन डाई नाइट्रोजन कंज्यूम नहीं हो पाती है बॉडी के अंदर। और जब ये गोताखोर स्कूबा डाइवर्स बाहर आते थे तो प्रेशर कम होने के कारण गैस की सोलेबिलिटी भी कम हो जाती थी और ब्लड के अंदर ट्रैप डाई नाइट्रोजन गैस बाहर निकलती थी और ये बहुत ज्यादा पेन कोज करती थी उन गोताखोर को, और कई बार कई केस में उनकी जान भी चली गई। तो ऐसा ना हो, Henry's law को ध्यान रखते हुए टेक्निकल लोगों ने N2 gas को रिप्लेस कर दिया inert less soluble helium gas से। और शायद आप जानते हो या ना जानते हो, पर आपका जानना जरूरी है कि जो गोताखोर नीचे जाते हैं वो 2% O2 और 98% हीलियम गैस का मिक्सचर यूज करते हैं। इस गैस का जो मिक्सचर का जो प्रेशर होता है बॉटम के अंदर समुद्र के नीचे जाने पर, ये उतना ही ऑक्सीजन का प्रेशर सप्लाई करता है गोताखोर को जितना कि वो प्लेन में रहते हुए महसूस करता है। एक एटमॉस्फेयर प्रेशर में रहते हुए उसको ऑक्सीजन की सप्लाई होती है, उतना ही प्रेशर ये 2% O2 और 98% हीलियम का मिक्सचर देता है। क्या ये क्लियर है आपको? फंक्शनिंग ऑफ लंग्स। बच्चों आप जानते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन के साथ जुड़ के ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है और लंग्स में ऑक्सीजन को लेके जाता है। तो वहां पे भी जो ऑक्सीजन गैस की ब्लड के अंदर सोलेबिलिटी होती है ये भी अकॉर्डिंग टू Henry's law ही होती है। लास्ट है बच्चों respiratory problem at high altitude anoxia. जो लोग ऊपर पहाड़ों पे रहते हैं या पहाड़ों पे जाके कुछ टाइम के लिए रुकते हैं बच्चों, वहां पर पहाड़ों पे ऊंचाई के ऊपर प्रेशर कम होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है। और आप जानते हैं जब प्रेशर कम होगा तो गैस की सोलेबिलिटी भी कम हो जाएगी। जो आदमी जो वहां पर रह रहा है जब सांस लेगा तो उसके अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाएगी। ब्रेन के अंदर जब ऑक्सीजन की सप्लाई कम होती है तो वहां पर एक अजीबोगरीब बीमारी होती है जिसका नाम है एनोक्सिया। एनोक्सिया जब हो जाती है बच्चों तो वो आदमी डिसीजन नहीं ले पाता है, इधर जाऊं के उधर जाऊं, पता नहीं मैं किधर जाऊं, हाँ हाँ कुछ ऐसी हालत हो जाती है एनोक्सिया के कारण। और ये होता है Henry's law की वजह से। Henry's law कहता है कि भाई प्रेशर कम होगा पहाड़ों पे तो आदमी भी बेदम होगा, है हाँ ऑक्सीजन कम हो जाएगी क्योंकि बाहर प्रेशर कम है और बीमारी बन जाएगी एनोक्सिया। क्या ये आपको क्लियर हुआ? और बच्चों अब टाइम आ गया है प्रॉब्लम का। हमने जो Henry's law डिस्कस किया है, फॉर्मूला डेराइव किया है, उसको यूज करने का टाइम आ गया है। तो आइए देखते हैं। For a solution of acetone in chloroform, Henry's law constant is 150 torr at a temperature of 300 Kelvin. Calculate the vapour pressure of acetone when mole fraction of acetone is 0.12। बच्चों इस क्वेश्चन में सिंपली दिया हुआ है कि जो Henry's law कांस्टेंट 150 टोर है, टेम्परेचर मेंटेन किया हुआ है 300 केल्विन, पूछ रहा है कि भाई वेपर प्रेशर एसीटोन का क्या होगा जब एसीटोन का मोल फ्रैक्शन 0.12 होगा। जो हमको दिया हुआ है वो दिया हुआ है हेनरीज कांस्टेंट केएच और काई एसीटोन यानी mole fraction of acetone. Clear हुआ आपको?
अब यहाँ पे हम लोग फॉर्मूला भी जानते हैं, फॉर्मूला होता है P is equal to K H into chi, समझा भाई। और ये हमने यहाँ पे इन के एच और काई की वैल्यू रखी, जिससे हमको मिल गया पार्शियल प्रेशर 18 टोर। क्लियर है आपको बच्चों? प्रेशर को टोर और एटमॉस्फेयर में मेजर करते हैं, ये यूनिट होता है, आपको जानते होंगे, आपको मालूम होगा। तो आज हमने जाना henry's law के बारे में। henry's law क्या होता है, उसमें हमने जाना कि किसी भी गैस की जो सोलेबिलिटी होती है, लेस सोलेबल गैस की सोलेबिलिटी बढ़ जाती है अगर आपने टेम्परेचर लो रखा हुआ है, कांस्टेंट रखा हुआ है और प्रेशर आप बढ़ाते जाते हैं उस गैस का, तो सोलेबिलिटी भी बढ़ती चली जाती है। क्या ये क्लियर है आपको? लेकिन वो जो गैस है वो नॉन रिएक्टिंग होनी चाहिए, वो रिएक्ट नहीं करनी चाहिए, ऐसा हमने लिमिटेशन में जाना। फिर हमने जाना कि इसके एप्लीकेशन क्या होते हैं, डेली लाइफ में henry's law कहाँ यूज करते हैं, और फाइनली हमने यूज किया इसको एक प्रॉब्लम में कि हमने जाना न्यूमेरिकल कैसे बनता है। तो बच्चों होपफुली ये सब आपको क्लियर हुआ होगा।